So now steel authority of India limited SAIL आप देखिए एक सौ सत्तर रुपए के हाइज लगा दिए हैं, एक सौ सत्तर, एक सौ इकहत्तर के हाइज पर आ चुके हैं। और यहाँ पर ऑलमोस्ट यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट लेवल्स थे उनको निकाल दिया है, क्रिटिकल लेवल्स जहाँ से ये स्टॉक टूटता था। अब यहाँ से कहाँ पर जाना है, क्योंकि स्टील सेक्टर के अंदर देखेंगे तो तेजी है, और ऐसे में चाहे जेएसडब्ल्यू स्टील देख लीजिए या कोई भी देख लीजिए, या टाटा स्टील देख लीजिए या वेदांता देख लो, सभी में एक अच्छी खासी तेजी है, ऑल टाइम हाई पर स्टॉक्स है। बट ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ सेल जो है वो एक अंडर वैल्यू स्टॉक है, ऐसे में आपको बेनिफिट देखने को मिलेगा और 180 तक पहला यहाँ पर जाने की जगह मिलेगी। वो अचीव ऑलमोस्ट हम कर चुके हैं, हम उसके एकदम करीब हैं। और ऐसे में अब इसकी अंडर वैल्यूड कितना ज़्यादा हो चुका है, क्योंकि स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया अगर आप देखें तो जेएसडब्ल्यू एक आउट परफॉर्मर निकल गया, टाटा स्टील आउट परफॉर्मर हो गया। प्राइस टू बुक वैल्यू कहाँ पर पहुँच गई और आप कहाँ पर हैं? तो जैसा कि इसका जो ऑल टाइम हाई है वो तीन सौ रुपये के अराउंड है, ठीक है, तीन सौ रुपये के अराउंड है, जो कि 2009, 2008, 2007 की मैं बात कर रहा हूँ, तब से लेकर अब तक उन हाइस पर पहुंच नहीं पाए। दिक्कतें बहुत हुई। अगर आप रिटर्न ऑन इक्विटी अगर आप देखें या आर ओ सी देखें, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट होता है, उसमें ये कंपनी अपने पीयर कंपैरिजन पीछे है, तो वो दिक्कतें तो है ही, लेकिन अब सुधार हो रहा है। अब हम एक इंपॉर्टेंट लेवल पर पहुंच चुके हैं ऑलमोस्ट, और यहाँ पर अब देखना ये है कि क्या ये 250, 260 की ओर बढ़ने वाला है। सो बेसिकली अगर आप देखें पी रेशियो, जो कि प्राइस टू अर्निंग रेशियो है, वो 22.45 का है। आपका इंडस्ट्री पी है 32.37, उसके कंपैरिजन आप जो है, यानी कि अपने पीयर कंपैरिजन जो है वो आप थोड़े से सस्ते हैं, थोड़े नहीं काफ़ी ज़्यादा सस्ते हैं। बाईस पॉइंट पैंतालीस का आपका पी रेशियो चल रहा है, इंडस्ट्री भी 32.37 चल रहा है। जगह बहुत है अभी, जगह बहुत है अभी, जगह कैसे निकल सकती है? क्यू फोर बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट। क्वार्टरली नंबर अगर अच्छे आ गए तो ये दो सौ रुपये के लमसम लमसम ये दो सौ रुपये के दो सौ रुपये को क्रॉस करके जो हम 250 की बात कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं ऑल टाइम हाई की तरफ चलने लगेगा। ऑल टाइम हाई की तरफ ये जो है वो चलने लगेगा अगर ये क्यू फोर दम दे गए। और यहाँ पर इलेक्शन फेवर है। पीएसयूज अगर आप देखेंगे तो जितने भी पीएसयू टूटे थे वो ज़्यादातर कुछ पीएसयूज अगर आप देखोगे तो ऑल टाइम हाई पर जाने लगे, या कहें 52 वीक हाई जहां से टूटे थे वहां पर ये पीएसयू स्टॉक्स पहुंचने लगे। मेरे पास नाम है, जैसे कि आप भेल देख लीजिए, जैसे कि आप देख लीजिए आरवीएनएल, राइट, कुछ और स्टॉक्स हैं तो वो अपने प्रीवियस जो हाइज हैं जहां पर टूटे थे वहीं पर दोबारा पहुंच रहे हैं कुछ PSUs, so that PSU action में आ चुके हैं। और स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया यहाँ पर अगर ऑल टाइम हाई की तरफ बढ़ना है तो वो क्यू फोर का साथ चाहिए, सिंपल सी बात।
और जैसा कि मैं बात कर रहा हूँ प्राइस टू बुक वैल्यू की, प्राइस टू बुक वैल्यू में अगर आप देखेंगे तो 1.24 है। इतनी तेजी हो गई ना अभी, इतनी तेजी हो गई है कि भैया अगर आप देखोगे तो जे एस डब्ल्यू स्टील पहुंच चुका है 2.84 के प्राइस टू बुक वैल्यू पर, टाटा स्टील 2.33 के टाइम पर पहुंच चुका है। जिंदल स्टील एंड पावर जो है, जो कि आपसे बेहतर है सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिटेबिलिटी बेसिस पर, ठीक है, कोई आपसे बेहतर है तो कुछ ना कुछ तो बेहतर होगा उसके अंदर डेफिनेटली, तभी यहाँ पर जो है आपसे ज़्यादा वैल्यू पा रहा है। मार्केट कैप 80-90 थाउजेंड करोड़ के अराउंड है, जबकि स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया काफ़ी पीछे, तीस हज़ार करोड़ का मार्केट वैल्यू में अंतर है। और नेट सेल में, अ, steel authority of India J J Jindal steel and power को काफ़ी पीछे कर देती है। ये तीसरे नंबर पे आती है, मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ नेट सेल के मामले में तीसरे नंबर पे आती है steel authority of India limited. अभी अगर आप प्राइस टू बुक वैल्यू देखेंगे 1.24 टाइम पर आ चुके हैं, हमारी बात थी 0.90 टाइम पर, और यही कहना था कि ये एक सौ अस्सी रुपये है और ये प्राइस टू बुक वैल्यू जो है कम से कम डेढ़ की प्राइस टू बुक वैल्यू तो मिले से, यही कहना। तो अभी जगह है, पॉसिबल है कि क्यू फोर के नंबर अगर अच्छे आ गए डेफिनेटली यहाँ पर जो है 180 क्या ये 200 भी क्रॉस करेगा। वो ऑल टाइम हाई कहीं ना कहीं एक बार लग जाना है, एक बार लग जाना है। वो तीन सौ रुपये के लेवल जो है वो कहीं ना कहीं स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया के अंदर दिख जाने। बस हमें क्यू फोर का साथ चाहिए, क्यू फोर शायद अच्छे भी आ जाएं because मेटल की जो तेजी है वो बता भी रही है। और इस बार जो नंबर आएंगे वो ये देखेंगे कि भैया रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड और आर ओ ई में कितना यहाँ पर जो है steel steel authority of India सुधरा है, ये देखना है, ये देखना ही पड़ेगा भैया। तो ये यहाँ पर इम्पोर्टेंट रखा जाएगा। तो मैं बहुत कुछ नहीं खींच रहा हूँ, आप म्यूचुअल फंड का डेटा भी देख लो तब भी आपको स्ट्रॉन्ग दिखेगा, सब कुछ स्ट्रॉन्ग कहीं ना कहीं देखने को मिल रहा है, इंपॉर्टेंट लेवल निकल चुके हैं। अब देखना ये है कि दो सौ रुपये कैसे पार कर रहा है, बस ये, और क्यू फोर के नंबर कैसे हैं। लास्ट यहाँ पर जो मैंने आपके सामने पैटर्न रखा था वो कटता हुआ दिखा है। जिस तरीके से यहाँ पर हम बात कर रहे थे वो डिट्टो उन्हीं लेवल से घूमता था, डिट्टो उसी लेवल से यहाँ पर जो है रेजिस्टेंस मिलती। आपको मार्केट में मैं आपको बताऊं सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि सपोर्ट और रेजिस्टेंस बस पहचाननी पड़ेगी, सबसे ज़्यादा ये क्रिटिकल रहता है। ये अगर पहचान के बहुत ही बहुत ही बहुत ही फ़ायदेमंद आपको देगा। और यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ ये आपका एक सौ चालीस रुपये पर, उसके बाद ये स्टॉक रुका नहीं, एक बार आया लेकिन 140 से घूम गया, तो वो इंपॉर्टेंट लेवल थे, वहीं से घूमा। और अब यहाँ पर जो है एक बड़ी तेजी है, तो अब यहाँ पर जो है ओपन स्काई है, बट इसे हम ओपन स्काई नहीं कहेंगे क्योंकि यहाँ पर अभी हमारे सामने 180 का लेवल जो है वो काफ़ी क्रिटिकल लेवल अभी भी है। तो क्या 180 का लेवल कटेगा ये हमें देखना है। और अगर एक सौ, एक सौ अस्सी, एक सौ, बयासी, एक सौ एक पचासी लेवल अगर निकल जाते हैं सो डेफिनेटली कहीं ना कहीं पंद्रह बीस रुपए की तेज़ी जो है, जो एक साइकोलॉजिकल लेवल है दो सौ रुपये, किसी भी स्टॉक के अंदर साइकोलॉजिकल लेवल होते हैं, सौ रुपये, दो सौ रुपये, तीन सौ रुपया, ये साइकोलॉजिकल लेवल्स हैं। तो वहाँ तक जाने की कहीं ना कहीं तैयारी हो रही है। तो इस पी एस यू पर थोड़ा सा ध्यान दीजिए, अंडर वैल्यूड है लेकिन अब अंडर वैल्यूड कहीं ना कहीं रहेगा नहीं, अब आउट परफॉर्म में बदल रहा है और बस ज़रूरत ही है क्यू फोर के नंबर और फिर ऑल टाइम हाई, बस ये देखने को मिल जाए और कहीं ना कहीं वो लग भी जाएगा। थोड़ा सा परेशानी आपको देखनी पड़ सकती है बिकॉज ऑफ मार्केट यहाँ पर जो है थोड़ा सा बिगड़ा हुआ है, लेकिन अगर कोई बड़ी बात नहीं है ऑल टाइम हाई का, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। सो उम्मीद है काफ़ी कुछ आपको समझ में आया होगा। अब नए इन्वेस्टर आ रहे हैं तो उनको थोड़ा सा यहाँ पर जो है वॉलेटिलिटी का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि हम बात कर रहे थे लमसम लमसम एक को एक सौ इक्कीस रुपया, एक सौ इक्कीस रुपये से हम जो है कवर कर रहे हैं, ठीक है। अब वो एक सौ सत्तर रुपये, तो अब इतना बड़ा आपने जो है वो खो दिया है, अब आपको वॉलेटिलिटी तो देखनी पड़ेगी हायर साइड, तो वो तो तैयार रहनी पड़ेगा जो भी अब इस प्राइसिंग पर खड़े खरीदेगा। सो उम्मीद है काफ़ी कुछ आपको समझ में आया होगा। वॉलेटिलिटी से जो पुराने लोग हैं थोड़ा सा वॉलेटिलिटी से मत घबराइए, क्यू फोर का वेट करिए, मार्केट गया थोड़ा साइड में रखिए मार्केट को, हमें बस ये देखना क्यू फोर के नंबर कैसे आ रहे हैं। और पी एस यू में कहीं ना कहीं एक्शन बन रहा है धीरे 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 धीरे, और अचानक से वो बड़ी तेजी एकदम बदल जाएगी। सो लेट्स सी, देखते हैं। तो आप क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में और अब वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।